अस्सलाम welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की अहम तरीन अपडेट लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं, जो कि इंग्लैंड इमिग्रेशन पॉलिसी की बड़ी अपडेट है, क्योंकि बहुत से लोगों का इस हवाले से पूछना है कि क्या अगर इंग्लैंड में बच्चा पैदा होता है तो क्या वो इंग्लैंड का शहरी बन जाता है। तो इससे मुतल्लिक अब बड़ी और अहम तब्दीली क्या जारी हुई है और मज़ीद इससे मुतल्लिक पांच ऐसे मेथड हैं जिसके ज़रिए इंग्लैंड की सिटीज़नशिप लेना आसान हो जाती है, यानी कि ऑटोमेटिकली मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है। तो ये कौन से पांच मेथड हैं आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। तो चलिए टाइम को वेस्ट किए बगैर बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट की जानिब। इस न्यूज़ की तफसीलात के मुताबिक सबसे पहले मेथड ये है कि अगर बच्चे के माँ बाप इंग्लैंड के सिटीज़न हैं, यानी कि माँ बाप दोनों के पास ब्रिटिश पासपोर्ट है, तो फिर ऐसी सूरत में उनका बच्चा ऑटोमेटिकली ब्रिटिश सिटीज़न बन जाता है। और दूसरा मेथड, अगर माँ बाप में से एक के पास ब्रिटिश पासपोर्ट है तो फिर इस सूरत में भी बच्चा ब्रिटिश सिटीज़न बन जाता है। और मज़ीद अगर आप इस हवाले से अप्लाई करें तो फ़ौरन से ही बच्चे को ब्रिटिश पासपोर्ट मिल जाएगा। और अब तीसरा मेथड ये है कि अगर आपके पास इंग्लैंड की परमानेंट रेजिडेंसी है, यानी कि माँ बाप दोनों के पास पीआर है, यानी कि इनडेफिनेट लीव टू रिमेन है, तो फिर इस बच्चे को सिटीज़नशिप मिलने की बजाय, यानी कि इस बच्चे के माँ बाप को जो स्टेटस है, अगर तो पीआर है तो फिर इस बच्चे को भी पीआर का स्टेटस दिया जाएगा। और मज़ीद उसके माँ बाप का पासपोर्ट इंडियन है या फिर पाकिस्तानी है तो फिर उस बच्चे को भी वही पासपोर्ट मिलेगा। और अब चौथा और अहम मेथड जिसके बारे में अक्सर पूछा जाता है तो वो ये है कि अगर माँ बाप इंग्लैंड में किसी वीज़े पे हैं, यानी कि माँ बाप टीयर टू वीज़े पे हैं या फिर किसी स्टूडेंट वीज़े पे हैं, तो फिर ऐसी सूरत में उनके यहाँ बच्चा पैदा हो तो इस बच्चे को इंग्लैंड की सिटीज़नशिप नहीं मिलेगी, बल्कि वो बच्चा अपने माँ बाप के डिपेंडेंट वीज़े में आ जाएगा। और मज़ीद उसके माँ बाप का जो पासपोर्ट है तो उस बच्चे को भी वही पासपोर्ट मिलेगा, लेकिन वो बच्चा डिपेंडेंट वीज़े पे इंग्लैंड में क़याम कर सकेगा। और मज़ीद पांचवा और अहम मेथड ये है कि अगर किसी माँ बाप के पास रिफ्यूजी स्टेटस इंग्लैंड का है, उनका प्रोसेस अभी चल रहा है, तो फिर ऐसी सूरत में उन बच्चों को सिटीज़नशिप दे दी जाती है। तो ये पांच तरीके हैं कि अगर आप इंग्लैंड में इन स्टेटस पे मौजूद हैं तो फिर आपके बच्चे को इंग्लैंड की सिटीज़नशिप मिल जाती है। तो ये थी आज की इंतहाई अहम तरीन अपडेट। उम्मीद करती हूँ कि आपको इससे इंफॉर्मेशन मिली होगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।